सेवा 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 जोहार। मेरा नाम Purshottam Dhurve है और आज नेशनल थर्ड कन्वेंशन, जो हमारा जो नेशनल कन्वेंशन है उसका आज दूसरा दिन है। तो सबसे पहले तो मैं GSU इंडिया को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ कि वो उसने इतने मुश्किल वक्त में भी अपने आप को और हमारे जितने भी GSU बच्चे हैं उसको इतना बड़ा प्लेटफॉर्म दिया है। आज का मेरा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा कि हमें अपने आप को अभिव्यक्त, मतलब कि एक्सप्रेस कैसे करना है। तो इसी पे मैं आज छोटी-छोटी बातें बताना चाहूँगा आप लोगों को। सबसे पहले तो जब हम बात करते हैं कि अभिव्यक्ति कैसे करना है, तो उसमें हमें कुछ खास बातों का ध्यान देना पड़ता है। तो उसकी शुरुआत मैं कुछ बहुत ही शुरुआती पल से मैं बताना चाहूँगा कि आपने देखा होगा कि जब एक बच्चे का जन्म होता है तो वो उसके पास कोई शब्द नहीं होते, कोई वर्ड नहीं होता, फिर भी वो अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से अभिव्यक्त कर लेता है। रो के जब उसको भूख लगती है तो वो रोता है, उसकी माँ को समझ में आ जाता है कि बच्चे को भूख लगी है, पर उसके दूसरा और एक तरीका होता है रोने का, जिसमें यह होता है कि जो बच्चा होता है वो अलग तरीके से रोता है और माँ को समझ में आ जाता है कि उसको कोई तकलीफ़ है। तो इस तरीके से बच्चे के पास कोई वर्ड नहीं होता, कोई शब्द नहीं होता, फिर भी वो बेहतर तरीके से अपने आप को अभिव्यक्त करके अपने माता-पिता को बता देता है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि जब अभिव्यक्ति की बात आती है, जब पब्लिक स्पीकिंग की बात आती है, तो ये जो क्वालिटी है हम सभी लोगों में बचपन से बाय बर्थ होता है। इसीलिए मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर किसी को डर लगता है कि हमें पब्लिक स्पीकिंग से डर लगता है, तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये बाय बर्थ है, जन्म से ही ये हमें, जन्म से ही हमारे पास में ये क्वालिटी रहती है, बस हम समय-समय पर इसका यूज़ करना बिल्कुल बंद कर देते हैं। दूसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, हमारा संविधान, हमारे संविधान में बहुत बेहतर तरीके से समझाया गया है विचार और अभिव्यक्ति को। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा जिसे हम संविधान की आत्मा कहते हैं, हमारा उद्देशिका, या जिसे हम प्रेम्बल कहते हैं या प्रस्तावना कहते हैं, उसमें क्लियर लिखा हुआ है कि विचार और अभिव्यक्ति का, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। फिर जब हम अ, अ, समानता और स्वतंत्रता की बात करते हैं तो स्वतंत्रता के अधिकार में भी आर्टिकल उन्नीस वन ए में लिखा है विचार और अभिव्यक्ति का अधिकार। आपको, हमको इतना बड़ा अधिकार मिला है तो हम क्यों नहीं अपने आप को अभिव्यक्त कर पाते हैं। तो मैं बताना चाहूँगा कि आपको दो चीज़ें, एक तो बाय बर्थ और जिस, जिस, जिस ग्रंथ से हमारा जो देश चलता है वो संविधान है, उसमें इतनी बड़ी बात कही गई है, तो आप बिल्कुल बेहिचक, बे, बिना डरे अपनी बात रखिए।
क्योंकि बात रखने से ही बात बनती है। तीसरी चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि हमारा एजुकेशन सिस्टम, हमारे एजुकेशन सिस्टम में तथ्य की बातें ज़्यादा होती हैं, कुछ भूतकाल की कुछ घटनाएँ घट गई हैं, उनकी बातें बार-बार होती रहती हैं और वो बदला नहीं है कई वर्षों तक। तो उसमें होता यह है कि अधिकतर टाइम ये है कि हम वही रटी रटाई चीज़ें पढ़ रहे हैं। फैक्ट है, भारत कब आज़ाद हुआ था, गांधी जी कब मरे, कब उनने आंदोलन चलाया, इतिहास में क्या हुआ, और वर्तमान की कुछ छोटी-मोटी चीज़ें ऐड हो जाती हैं। तो इससे क्या होता है कि हमारी जो सामाजिक और बौद्धिक और मानसिक क्षमता है समाज के प्रति या कोई विचारधारा के प्रति, वो पनप नहीं पाता है। तो इसको मजबूत करने के लिए हमें अलग से कुछ ऐसी बुक्स पढ़नी चाहिए, फिक्शन, नॉन फिक्शन, ऐसे मैगजीन्स पढ़नी चाहिए, जिससे कि हमारी हमारे पास एक शब्दों का एक शब्दकोश बढ़ते जाए, जिससे क्या होगा कि जब हम कहीं पब्लिक स्पीकिंग में जाएंगे तो उसका बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। तीसरी चीज़ है हमारा सोशल कल्चर। अगर हम गोंडवाना की बात करें तो इसका जो सामाजिक रीति रिवाज परंपरा है इतना विकसित है कि आपको कहीं ना कहीं हर जगह बोलने का मौका मिलता है। जैसे कि जब मैं छेड़ छेड़ता की बात करता हूँ तो छेड़ छेड़ता में क्या होता है कि बच्चों को ही पूरी जिम्मेदारी दी जाती है। तो उसमें क्या होता है कि उनको एक, एक जिम्मेदारी आई है और वो उसको बेहतर तरीके से सर्व करता है। तो यही मैं बताना चाह रहा हूँ कि सोशल हमारे जो सामाजिक रीति रिवाज परंपरा में बहुत अच्छे तरीके से अभिव्यक्त करने की बात या ऐसे मंच बनाए गए हैं जिसमें आप अधिक से अधिक भाग लेकर आप अपने आप को अपने पर्सनालिटी में चार चांद लगा सकते हैं। एजुकेशन हो गया हमारा, सामाजिक कल्चर हो गया, इन सब चीज़ों पे अगर गौर करिएगा तो आप इन सब चीज़ों का यूज़ करके आप बेहतर तरीके से अपने आप को प्रस्तुत कर सकते हैं। पब्लिक स्पीकिंग की जब हम बात करते हैं तो जब भी आपको मौका मिले तो आप अपने आप को अभिव्यक्त करने के लिए या अपने आप को व्यक्त करने के लिए कोई भी मंच किसी भी प्रकार का मिले, छोटा बड़ा, बिल्कुल मत छोड़िए। अगर आप छोड़ते हैं तो इससे आपको बहुत नुकसान होता है, आप समझ नहीं पाते हैं और हम भी नहीं समझ पाते हैं। तो यही होता है कि आपने देखा होगा कि आज जो बड़े-बड़े नेता मंत्री होते हैं वो बहुत, उनको ज़्यादा किसी विषय का गहरा ज्ञान नहीं होता, पर उनकी पब्लिक स्पीकिंग बहुत ज़बरदस्त रहती है और उस माध्यम से वो लोगों को आकर्षित कर लेते हैं और बहुत बड़े-बड़े उद्देश्य अपने पूरे करवा लेते हैं। तो इस चीज़ को आप समझिए कि हमें अभिव्यक्त करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो अगर आज क्या है, आज इतना बड़ा जो प्लेटफॉर्म हमें मिला ये अभिव्यक्त करने के लिए ही तो मिला है। आज हम चाह रहे हैं, GSU इंडिया ये चाहता है कि हमारे बच्चे अभिव्यक्त करने की कला को सीख सीख सकें टेक्नोलॉजी के माध्यम से, लाइव आके और ऐसे छोटे-छोटे मंच जो छोटे-छोटे प्रोग्राम होते हैं उनके माध्यम से आप बिल्कुल बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो यही इसका उद्देश्य है हमारे GSU इंडिया का थर्ड नेशनल कन्वेंशन का। इतना महाबीमारी और पूरा दुनिया परेशान है, पर बड़े-बड़े ओलंपिक जैसे गेम का डेट चेंज हो चुका है भैया, वो नहीं होने वाला है। पर देखिए GSU इंडिया ने अपना बेहतर तरीके से अपना आज नेशनल कन्वेंशन का दूसरा दिन सफलतापूर्वक आगे बढ़ रहा है। और फिर अब मैं बात करता हूँ पब्लिक स्पीकिंग के बाद हम थोड़ा सा राइटिंग स्किल्स की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि क्या होता है, आपने देखा होगा कि आप किसी व्यक्ति से मिले नहीं, वो बहुत अच्छा लेखक है और आप कभी मिले नहीं उनसे, पर आप उनके लेख पढ़ के आपने उनके प्रति एक सम्मान की भावना आपने विकसित कर ली है अपने मन के अंदर। क्यों? क्योंकि उनकी लेखन शैली, लिखने से ही उनका आधा फिफ्टी परसेंट काम हो गया, आपके दिमाग में वो छाप छोड़ दिए हैं। तो अब देखिए कि अगर आप साहित्य के माध्यम से, लेखन के माध्यम से, कविताएं, कहानी के माध्यम से अगर आप अपने आप को व्यक्त कर सकते हैं, तो ये भी बहुत अच्छा सिंपल और साधारण सा प्लेटफॉर्म है। घर बैठे आप लिखिए और बहुत से ऐसे मैगजीन हैं, बहुत से ऐसे वेबसाइट हैं जहाँ पे आप पोस्ट कर सकते हैं। इसी उद्देश्य से हम लोगों ने कोया को, कोया विचार डॉट कॉम के नाम से एक वेबसाइट बनाई है, जिसमें हम अपने जितने भी कोया पुनियम और गोंड समाज का जो हमारा जो इतिहास है, हमारे राजा रानी है, उस चीज़ों को सबको बिल्कुल प्रेजेंट करने के लिए रखा है। अगर आप भी कोई, आपके पास भी कोई अच्छी जानकारी है तो उस चीज़ को हमें दीजिए, हम उस चीज़ को हम अपने वेबसाइट में कोया विचार डॉट कॉम में पब्लिश करेंगे। और आखिर में मैं अप, अपनी बात को अंत में समाप्त करते हुए यही कहना चाहूँगा कि GSU इंडिया ने जो करके दिखाया है वो काबिल तारीफ़ है। और अच्छे अच्छे बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन, संस्थाएं जिनके पास अरबों खरबों रुपए है, वो नहीं कर पाए किसी भी <laughs> वो नहीं कर पाए बड़े बड़े शिखर सम्मेलन को, और हम GSU इंडिया ने करके दिखाया है। तो मैं चाहूँगा कि मेरी ये छोटे छोटे टिप्स और टिक्स ट्रिक्स जो हैं आप लोग अपनाइए और अपने जीवन में इसका पालन करिए, जिससे कि हम अपने आप को, हम अपने GSU इंडिया को पूरे दुनिया में बेहतर तरीके से प्रस्तुत कर सकें। तो मैं यही कहना चाहूँगा, सेवा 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 जोहार।